बिटा आज integrated rate equation for the zero order reaction जो है वो हम लोग देखेंगे तो हम consider करते हैं माल लीजिए बिटा कोई reactant है R जो की हम लोगों के पास product के अंदर जो है वो change हो रहा है अब zero order kinetics कौन follow करता है जिसके अंदर जो rate of reaction है या rate of change of reactant per unit time जो है बिटा is directly proportional to the concentration की power zero अगर हो तो ऐसी reactions को हम लोग जो है वो zero order reactions जो है वो बोल देते हैं अब rate is independent of the concentration of the reactants बोलो क्यों क्योंकि देखो वेटा किसी भी चीज़ की power जो zero होती है that is actually equal to one तो इसका मतलब rate of reaction is proportional to one और it is constant तो rate of reaction जो है वो हम लोगों के पास क्या है constant है अब इस तरह की अगर कोई reaction हो रही है वेडा तो यहाँ पे देखो क्या वेडा जी मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ minus dr by dt that is equal to constant times r की power जो है वो हम लोगों के पास zero हो जाएगा अब यहाँ पे r की power zero हो जाएगा तो इसको जो है वो हम लोग कैसे लिख रहे है dr की बेटा dr जो है वो minus k dt के बराबर जो है वो हो गया तो यहाँ पे dr है right hand side पे जो है वो dt है अगर मैं यहाँ पे इसका integration कर दूँ बेटा जी तो हम लोग जो है वो integrate कर रहे है integrate करने का क्या तरीका है t is equal to zero पे मैंने यह माल लिया कि reactant की जो concentration है वो r0 है और time t is equal to t पे जो reactants की concentration है वो हम लोगों के पास rt है तो यहाँ से हम लोगों के पास r0 which is the concentration at t is equal to zero तो यहाँ पे है हम लोगों के पास rt which is the concentration at t तो इसके बाद बेटा जी अगर हम लोग बात करें तो dr का integration जो है वो हम लोगों के पास जो है वो r के बराबर होगा तो dr का integration अगर r के बराबर है इसके अंदर जो lower limit है बेटा जी हम लोगों के पास r note है और upper limit हम लोगों के पास r t है ऐसी minus k जो था ये constant था अब अपर लिमिट माइनस लोग लिमिट करेंगे तो rt माइनस साथ में हम लोग रखेंगे r0 that is equal to minus k times यहाँ पे हो जाएगा t minus 0. तो अगर इस particular equation को मैं थोड़ा सा और elaborate करके लिखाँ तो देखो यहाँ पे rt जो है minus r0 that is equal to minus times जो है वो kt हो जाएगा और अगर मेरे को kt की value निकाल नहीं हो तो दूसरी side पे sine मैं जो है वो उल्टा कर रहा हूँ r0 minus rt जो है वो हम लोग कर रहे हैं तो इस तरीके से जो है वो मैं general equation लिख रहा हूँ देख लीजिए rt मतलब जो है concentration at any time t that is equal to यह हम लोगों के पास किसके बराबर हो गया minus of kt plus r0 के बराबर जो है यह हम लोगों के पास हो गया यह जो है negative का उधर जाके positive हो गया और यह इदर positive था इस side पे जाके negative हो गया तो हम लोगों के पास इस तरीके से जो है यह equation जो है वो बन गी अब rt क्या है यह reactant की concentration है at any time t and r0 is the concentration of the reactant at t is equal to 0 which is the initial concentration of the reactant. अगर मैं इसका graph बिटा जी plot करूँ तो यहाँ पे मैं जो है दो axis आपके सामने जो है वो ले रहा हूँ एक axis पे मैं time को plot कर रहा हूँ और एक axis पे जो है वो मैं concentration r को plot कर रहा हूँ इस particular का अगर मैं graph देखू t is equal to 0 value पुट कर दो यहाँ पे t की value 0 पुट करोगे तो rt की value क जो curve है time के साथ-साथ reactant की concentration decrease कर रही है and is directly proportional to the time की power 1 तो क्योंकि यहाँ पे 1 है तो यह एक straight line की equation जो है वो हम लोगों के पास form होगी इसको अगर मैं compare करके चलू y is equal to mx plus c वाल equation के साथ तो यहाँ पे m जिसको की हम लोग बिटा जी slope बोलते हैं उसकी value हम लोगों के पास minus k ह तो यहाँ पे slow it is equal to minus k और c which is the constant जो है y intercept यह हम लोगों के पास r0 के बराबर जो है वो हो जाएगा अब question यह आता है कि कौनसी ऐसी reactions हैं जो हम लोगों के पास इस तरह की equations को जो है वो follow करती हैं तो मैं एक चीज़ आपको बताता हूं जितनी भी reactions के अंदर जो है वो metals को हम लोग जो है वो क्या इस्तेमाल कर रहे हैं as a catalyst इस्तेमाल कर रहे हैं इन particular reactions के अंदर हम लोगों के पास जो है वो basically zero order kinetics जो है वो follow हो रही है तो ऐसी reactions जिसके अंदर metals as a catalyst use हो रहे हैं और उनके surface के ऊपर जो है वो reaction करवाई जा रही है मतलब metals को as a surface जो है वो use किया जा रहा है जैसे for example किसी भी gas की आपको reaction करवानी हो अब हम usually क्या करते हैं एक कोई ऐसा metal choose कर लेते हैं जो उस particular gas को अपने surface के ऊपर adsorb कर लेता है जैसे for example अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास एक metal है बटा जी जो की palladium है और इसकी बहुत अच्छी दोस्ती है किसके साथ hydrogen के साथ अब क्यूंकि palladium अपने surface पे hydrogen को adsorb कर लेगा तो मानलो किसी particular reaction के अंदर मेरे को hydrogen का reaction करवाना है तो मैं palladium का surface यूज करूँगा अब देखो palladium के अंदर जो है वो fixed number of sites available है interstitial sites बोलते हैं क्योंकि palladium की अगर मैं बात करूँ तो palladium के जब atoms एक दूसरे के साथ attach होंगे तो कुछ ना कुछ gap जो है वो उनके बीच में रहेगा जिसके अंदर आके जो है वो hydrogen gas अपना जो है वो स्थान ले के अब यहाँ पर problem क्या होती है वो interstitial sites या fixed number of sites जो है वो जगा ही नहीं है उसके अंदर fixed number of कमरे है जहां पर hydrogen रह सकता है एक बार जो होटल पूरा भर गया palladium का या सारे कमरे जो है वो भर गये उसके बाद अगर मैं hydrogen का concentration increase कर रहा हूं तो कोई भी फरक जो है वो reaction के उपर नहीं पड़ेगा क्योंकि at the same time अगर मैं बात करूं तो कि इतनी hydrogen convert हो रही है वो एक fixed number में है उसके फर्दर अगर मैं concentration increase कर रहा हूं तो वो change नहीं हो रही इसका मतलब उस particular time पे मैं ऐसा बोल सकता हूं कि hydrogen की concentration को vary करने से rate of reaction पे कोई भी difference जो है वो ना आये ऐसी particular reactions को हम लोग जो है वो zero order kinetics वाली या zero order reactions जो है वो बोल देते हैं I hope ब half life जो concept है बिटा इसके अंदर हम लोग क्या सीखते हैं कि अगर मैंने किसी reactant का concentration r0 ले रख है जो की एक certain time t is equal to zero पे है तो half life का मतलब ये है कि इस reactant के concentration को r0 by 2 होने में मतलब half होने में जो particular time जो है वो हम लोगों के पास लग रहा है ऐसी reactions को या ऐसी चीज़ को हम लोग जो है वो half life बोल देते हैं half life का मतलब simple है माल रो मैंने 100 reactant के molecules जो है वो ले लिए at t is equal to zero पे और मैंने t is equal to 50 seconds पे ये देखा कि जो reactant के molecules थे वो मेरे पास 50 ही बचे हैं तो इसका मतलब देखा जाए अगर तो वो ये है कि जब मैंने reaction करवानी शुरू की तो 100 molecules मेरे पास reactants के थे जैसे ही 50 seconds खतम हुए तो मेरे पास जो number of reactant के molecules बच गए क्योंकि देखो molecules product में change हो रहे हैं कितने बच गए वो 50 हैं अब ये देखो exactly 100 का आदा तो जितने time में 50 molecules बचेंगे उस particular time को जो है वो हम लोग क्या बोल देते हैं half life जो है वो बोल देते हैं तो इसको usually जो है वो हम लोग कई बार t half से जो है वो represent कर देते हैं अब मैं यहाँ पे equation जो है वो लिख रहा हूँ बेटा जी देखो हम लोगों के पास क्या equation थी किसी भी rate की equation या reactant की concentration की question जो है minus kt plus जो है वो r0 के बराबर है अब यहाँ पर अगर मैं थोड़ा सा ध्यान दूँ तो देखो मैंने ये let कर लिया कि at t half t half पर जो reactant की concentration है वो initial concentration का half होगी अब ये दोनों values जो है वो मैं इस particular equation के अंदर जो है वो substitute कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखो पेटा जी क्या होगा r0 by 2 that is equal to minus k times time कितना लग रहा है t half plus initial concentration हमारे पास कितनी थी r0 अब अगर मैं यहाँ से t half की value निकालूं तो यहाँ से देखो पेटा जी k times t half that is equal to r0 minus यहाँ पर हो जाएगा r0 by 2 इसको अगर मैं पूरा particular solve करूंगा तो that is equal to r0 by 2 के बराबर हम लोगों के पास हो जाएगा तो यहाँ पर देखो जो t half आ गया बेटा मेरे पास that is equal to r0 by 2 times k r0 is the initial concentration of the reactant तो अब यहाँ पर जो चीज आपको ध्यान देनी है वो क्या है कि जो half life है that is directly proportional to the initial concentration of the reactant मतलब जितना ज्यादा amount of reactant मैं लूँगा initially उतनी ज्यादा उसकी half life जो है वो हम लोगों के पास होगी क्योंकि यही equation के अंदर जो है वो हम लोगों ने prove कर दिया इसको जो है वो हम लोग यहाँ पर बोल देंगे t half जो है वो r0 by 2 के बराबर जो है वो हम लोगों के पास हो जाएगा अब बटा इसके अंदर एक और concept जो है हम लोगों के पास आ जाता है जैसे अगर किसी के दिमाग में है कि भाईया concentration की बात तो हम कर रहे हैं लेकिन अगर कोई गैसोस reactant है गैस की concentration को define करना बहुत मुश्किल है तो हम जब पर गैस का जो है concept present होता है तो हम लोग जो concentration है न वर्ड उसके लिए धिफरेंट वर्ड का इस्तेमाल करते है concentration को जो है वो प्रेडिक्ट करने के लिए that particular word is यह हम लोगों के पास क्या है pressure है जैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे reactant देखो जो है वो किस के अंदर convert हो रहा है product के अंदर जो है वो convert हो रहा है अब यहाँ पे हम लोगों ने जो equation निकाली थी rt that is equal to minus k times t plus किस के बराबर था r0 के बराबर था अब यहाँ पे जो आपको चीज ध्यान देनी है वो क्या है कि अगर मेरे पास gases reactant है तो मैं term यूज करूँगा pressure at any time t is equal to minus k times t plus the initial pressure of the reaction तो यह term जो है वो मैं इसके अंदर जो है वो इस्तेमाल करूँगा I hope बड़ा जी यह जो है वो clear है तो next lectures के अंदर जो है वो हम लोग बाकी concepts देखने वाले हैं